जब हमारा हृदय स्वयं के लिए सफिशिएंट नहीं होता कि वो रक्त संचार उसमें हो सके अच्छी तरह से, कुछ नलियाँ ब्लॉक होती हैं, तो उसमें ये करते हैं कि जो ब्लॉक नली होती है उसके ऊपर और उसके नीचे एक ऐसी आर्टरीज़ या ऐसी वेन की ग्राफ्टिंग करते हैं जिससे कि रक्त प्रवाह, रक्त संचार होने लगे। ये नलियाँ हमारे शरीर में नेचुरली तौर पर मौजूद रहती हैं, जैसे कि इंटरनल मैमरी आर्टरी और great arteries of the great saphenous vein. तो इन आर्टरीज़ को निकाल करके cardiovascular and thoracic surgeon aorta से कनेक्ट करते हैं। एओर्टा मीन्स हार्ट को पूरे शरीर में पंप करता है। महाधमनी, महाधमनी से उन आर्टरीज़ को कनेक्ट करते हैं जहाँ की ब्लॉकेज है उसके ऊपर और नीचे, और रक्त का प्रवाह संचार कायम करते हैं। इसमें बाइपास सर्जरी की ज़रूरत तब पड़ती है जब एंजियोग्राफी के बाद दो या तीन से ज़्यादा ब्लॉकेज अगर धमनियों में है, आर्टरीज़, कोरोनरी आर्टरीज़ में है, तो बाइपास सर्जरी कराने की सलाह दिया जाता है कार्डियोलॉजिस्ट के द्वारा। बाइपास सर्जरी एक जटिल प्रक्रिया है, लेकिन ये कार्डियोवैस्कुलर एंड थोरेसिक सर्जन के लिए बहुत ही आसान होती है। इसके लिए स्पेशलाइज्ड सेंटर होते हैं, कार्डियोवैस्कुलर एंड थोरेसिक सेंटर होते हैं, जिसमें कि बाइपास सर्जरी होती है। इसमें दो तरह के होते हैं सर्जरी, एक ऑफ पंप और दूसरा ऑन पंप होता है। ऑफ पंप ये हार्ट और लंग मशीन के बिना ही ऑफ पंप में करते हैं, जिसमें कि दिल धड़कता रहता है और उसी में हम बाइपास सर्जरी ग्राफ्ट जो है वो इम्प्लांट कर देते हैं। और दूसरा होता है ऑन पंप, जितने रक्त का प्रवाह होता है, जितना सर्कुलेशन होता है, वो एक हार्ट लंग मशीन पर डालते हैं। वो हार्ट लंग मशीन रक्त का संचार करता है और ऑक्सीजनेशन करता है, मीन्स ब्लड में ऑक्सीजन की मिक्सिंग करता है और वो वापस शरीर में डाल देता है। तो ऑफ पंप और ऑन पंप दो तरह की टेक्नोलॉजी है जिसके ज़रिए जो है वो बाइपास सर्जरी किया जाता है। बाइपास सर्जरी होने के बाद ये माना जाता है कि पेशेंट बहुत हद तक इम्प्रूव हो जाता है, मायोकार्डियल सर्कुलेशन रिवाइव हो जाता है और होने लगता है। लेकिन उसके बाद भी हमें प्रिकॉशन लेना रहता है, जैसे कि time to time regular follow up करना होता है। दूसरा, बहुत सारी बुरी आदतें जो होती हैं वो हमें रोकना होता है, जैसे कि स्मोकिंग हो गया, सीडेंटरी लाइफस्टाइल हो गया, बैड फूडिंग हैबिट हो गई, जंक फूड हो गया, और स्ट्रेस नहीं लेना होता है और हमको नींद अच्छे से लेना होता है और एक हेल्दी डाइट लेना होता है। कभी-कभी ऐसा देखा गया है कि बाइपास सर्जरी में कुछ पेशेंट अगर लेट से वो प्रेजेंट कर रहा है, लेट से पहुंच रहा है हार्ट अटैक के बाद, अगर उसका मायोकार्डियम इस्चीमिक हो गया है, मीन्स ख़राब हो गया है, उसके बाद बाइपास सर्जरी करते हैं तो उतना रिजल्ट अच्छा नहीं आता। तो इसलिए सलाह ये है कि जैसे जितनी जल्दी डायग्नोस हो उतनी जल्दी वो कार्डियक सेंटर पे पहुँचे और ट्रीटमेंट स्टार्ट करते, लेट करने से नुकसान हो जाता है।
भारत में बाइपास सर्जरी का खर्च दो तरह के उसमें खर्चे होते हैं, जैसे कि एक प्राइवेट सेटअप में, प्राइवेट हॉस्पिटल, कॉरपोरेट हॉस्पिटल में, दूसरा गवर्नमेंट हॉस्पिटल में। गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जहाँ तक देखा गया है कि बहुत सारी चीज़ें फ्री होती हैं तो बहुत ही नॉमिनल चार्ज लगता है एक आम आदमी के लिए, क्योंकि वो गवर्नमेंट के सारे खर्चे होते हैं, गवर्नमेंट की तरफ से सुविधा होती है आम जनता के लिए। तो अमूमन ये देखा गया है कि गवर्नमेंट सेटअप में पचास हज़ार से लेकर पचहत्तर हज़ार रुपये तक या उससे कम, अगर कोई गरीबी रेखा से नीचे कोई मरीज़ है तो उसका खर्चा फ्री हो जाता है, या कोई आयुष्मान कार्ड होल्डर है तो उसका भी खर्चा फ्री हो जाता है गवर्नमेंट की तरफ से, या कोई सफ़ेद राशन कार्ड या बिलो पावर्टी लाइन का राशन कार्ड रखता है, या कोई ऐसा मनरेगा का या नरेगा का पहचान पत्र उसके पास है तो ये पेशेंट अगर है तो उसका फ्री हो जाता है। और अगर इस सब फैसिलिटीज़ नहीं है तो बहुत ज़्यादा खर्च नहीं है गवर्नमेंट हॉस्पिटल में, पचास से पचहत्तर हज़ार रुपये या उससे कम में हो जाता है। और अगर कोई कारपोरेट हॉस्पिटल में जाता है, जैसे कि हमको जानकारी हुई है कि कारपोरेट हॉस्पिटल की, तो उसमें दो से तीन लाख रुपए वो हॉस्पिटल के स्टैंडर्ड और लेवल के ऊपर होता है कि किस तरह का हॉस्पिटल है, किन शहरों में है। छोटे शहर में हॉस्पिटल है तो खर्चे कम होते हैं, बड़े शहर में होते हैं तो खर्चे ज़्यादा होते हैं। बाइपास सर्जरी में दो लाख से लेकर के पाँच लाख रुपए तक सर खर्चा कारपोरेट सेटअप में आता है। छोटे शहरों में अगर करा रहे हैं तो इसमें प्राइवेट सेटअप में दो से ढाई लाख रुपये खर्चा आता है और गवर्नमेंट सेटअप में पचास हज़ार से पचहत्तर हज़ार रुपये का बाईपास का खर्चा आता है। जो हार्ट के मरीज़ हैं या जिनको एंजियोग्राफी एंजियोप्लास्टी हो चुकी है या बाइपास सर्जरी हो, हो चुकी है, इनके घर वालों को भी इन तरह के मरीज़ों का ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। पहला ये कि वो तो लापरवाही नहीं कर रहे हैं, दूसरा ये कि समय समय से दवाई तो नहीं ले रहे हैं, दवाई लेना बहुत ज़रूरी है। तो घर वालों को ये ऑब्ज़र्व करना है कि मरीज़ को बिल्कुल अकेला ना छोड़ें, हार्ट के मरीज़ को उनको ऑब्जर्वेशन में रखें। अक्सर ये देखा गया है कि हार्ट का मरीज़ कभी-कभी हार्ट ब्लॉक में चला जाता है या ऐसा सिंकोप जैसा या बेहोशी जैसा चक्कर आने की वजह से वो गिर जाते हैं। उम्र अगर साठ सत्तर साल के ऊपर है तो सबसे ज़्यादा ख़राबी ये होती है कि बाथरूम वगैरह में ये स्लिप करते हैं और गिर जाते हैं और कूल्हों की हड्डियाँ टूट जाती हैं। और एक बार अगर ज़्यादा उम्र में हड्डियाँ टूट गई या खिसक गई तो बहुत ही मुश्किल होता है उनका जुड़ना। तो इन तरह के मरीज़ को अगर ओल्ड एज हैं तो उनको बहुत ही ऑब्जर्वेशन की ज़रूरत है घर वालों को, तो घर वाले उनकी निगरानी करते रहें और ये सलाह देते रहें कि भाई टाइम टाइम से दवाइयाँ लेते रहें, समय से वो खाना खाते रहें, समय से हर चीज़ दिनचर्या पूरी करते रहें। एज ए डॉक्टर हम ये कहना चाहेंगे कि हार्ट के मरीज़ बहुत ही ज़रूरी है कि वो अपने आप को पहचान लें कि उनको इन तरह की बीमारियां हैं जो कि आगे अगर इलाज ना किया गया तो वो जान को ख़तरा हो सकता है। तो समय समय से डॉक्टर से परामर्श लेते रहें, चिकित्सीय सहायता लेते रहें, दवाइयाँ लेते रहें, हेल्दी डाइट लें, हेल्दी लाइफस्टाइल करें, योगा करें, ग्रीन वेजिटेबल्स, ग्रीन कलरफुल फ्रूट्स और हेल्दी खाना खाएं, एक्सरसाइज करें, मॉर्निंग इवनिंग वॉक करें कम से कम 40 मिनट पर डे, हफ्ते में 5 दिन, और दवाइयाँ अपना समय समय से लेते रहें और हेल्दी बने रहें। जो कार्डियक पेशेंट होते हैं या ischaemic heart disease, coronary artery disease patient होते हैं, जिसमें एंजियोग्राफी होने की संभावना या एंजियोप्लास्टी होने की संभावना होती है या हार्ट अटैक की संभावना रहती है, इस तरह के पेशेंट को ज़रूरी सलाह ये है कि वो बहुत ही मुस्तैद रहें अपने इलाज को लेकर के, दवाइयों को लेकर के, अपनी हेल्थ को लेकर के। इन तरह के पेशेंट को ये सलाह दिया जाता है कि अगर वो डायबिटीज़ के पेशेंट हैं तो हर पंद्रह दिन से एक महीने के भीतर वो फास्टिंग पीपी यानी कि खाना खाने से पहले खाली पेट और खाना खाने के डेढ़ घंटे बाद की शुगर अपना जांच कराते रहें और शुगर मेंटेन करते रहें, एक बात। दूसरा, अगर पेशेंट ब्लड प्रेशर का है तो ब्लड प्रेशर उनका 130 सिस्टोलिक और 80 डायस्टोलिक के अंदर होना चाहिए। उसके ऊपर अगर होता है तो आप चिकित्सीय सलाह लें और दवा समय समय से लेते रहें अगर ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं। तीसरा ये है कि मरीज़ को अपने लिपिड प्रोफाइल लगातार चेक कराते रहें, तीन से छः महीने के बीच में लिपिड प्रोफाइल कराते रहें। अगर वो हार्ट के पेशेंट हैं, उनके बाइपास सर्जरी हो चुकी है या एंजियोप्लास्टी हो चुकी है, तो तीन से छः महीने पर लिपिड की जांच कराते रहें और लिपिड को मेंटेन रखें। तीसरा ये है कि हमारा बहुत ज़रूरी खाने में कि सॉल्ट का इंटेक पाँच ग्राम पर डे यानी पाँच ग्राम एक वन टेबल स्पून एक दिन में लेना होता है, उससे कम ही लेना होता है ताकि उनका ब्लड प्रेशर मेंटेन रहे। तो खान पान और लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन बहुत ज़रूरी चीज़ है इन तरह के पेशेंट को मेंटेन करने के लिए।